एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास में आपका स्वागत है आज हम उटी के से घुमने जाएं इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे खुबसूरत नेदगीरी की पाड़ियों के बीच स्तित उटी अर्थात उदग मंडलम दक्षिन भारती राज तमिल नडो का एक वर्ड फेमस हिलिस्टेशन है उटी की प्राकर्तिक सुंदर्ता का आनन लेने के लिए देश नहीं अपिति विदेशी परिटक भी भारी संख्या में प्रतिवर्श यहां आते हैं खासकर गर्मियों के महीनों में तो उटी परिटकों से पूरी तरह भरा रहता है आप उटी में प्रकर्तिकी अद्भुत खुबसूरती का आनन ले सकते हैं यदि आपने उटी घुमने का प्लान बनाया है तो आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उद्पन होता है कि उटी किस समय घुमने जाना चाहिए तो इसका जवाब यह है कि आप पूरे साल में कभी भी उटी जा सकते हैं परंतु अपरेल से जून और सितमबर से नवंबर के बीच उटी घुमने का सबसे आइडियल टाइम माना जाता है क्योंकि इन महिनों में उटी का तापमान लगबग 20 डिग्री सेल्सेस रहता है और उटी घुमने में मोसम समद्धी कोई परिशानी नहीं आती है जुलाई तथा अगस्त में यहां बहुत भारी बारिश होती है जिसके कारण परिटक जुलाई तथा अगस्त में यहां कम आते हैं आपने यह तो तै कर लिया कि आपको उटी कप जाना है अब आपके सामने यह सवाल उत्पन होता है कि उटी कैसे पहुँचे तो इसका जवाब है कि उटी जाने के लिए हवाई जहाज, ट्रेन और बस आदी के कई विकल पुपलब्द हैं आप अपनी सुईधा के अनुसार किसी भी माध्यम से उटी पहुँच सकते हैं यदि आप बस द्वारा उटी जाना चाहते हैं तो इसके लिए प्रति दिन बैंगलोर, चेन्नाई, मेसुराधी शहरों से उटी के लिए कई सारी लगजरी बसे चलती हैं इसके लिए आपको अपने घरनगर से सबसे पहले बैंगलोर, चेन्नाई, अत्वा, मेसुराधी जगा आना होगा क्योंकि दिल्ली, मुंबई, आदी शहरों से उटी के लिए सीधी बस से बाउपलब्द नहीं है जैसे यदि आप बैंगलोर पहुचकर महां से उटी जाना चाहते हैं तो शाम को 8 बजे से रात के 11 बजे तक कई सारी लगजरी बसे बैंगलोर से उटी के लिए चलती हैं जिनका प्रती व्यक्ति किराया लगबग 700 रुपे होता है तता यात्रा में 8 घंटे का समय लगता है बैंगलोर से उटी की दूरी 310 किलोमेटर है यह बसें आपको अरली मॉर्लिंग उटी बस इस्टेंट पर छोड़ देंगी जहां से आप आटो रिक्षा अत्वा केप करके अपनी होटल में आराम से पहुंच सकते हैं गोर्तलभे की उटी में कोई हवाई अड़ा अर्थात एरपोर्ट नहीं है उटी का सबसे निकटम हवाई अड़ा कोईमबटूर एरपोर्ट है जो की उटी से लगबग 50 किलोमेटर दूर है एर इंडिया, इंडिगो और स्पाइस जेट जैसी एरलाइन्स की नई दिल्ली मुंबई, बैंगलोर, हैदराबाद, एहमदाबाद आधी बड़े शहरों से कोईमबटूर तक प्रती दिन कई फ्लाइट्स आती हैं विदोशो से आने वाले परेटक बैंगलोर के इंटरनेशनल एरपोर्ट पर उतर कर वहां से बस द्वारा उटी आते हैं उटी के लिए कोईमबटूर एरपोर्ट तथा बैंगलोर इंटरनेशनल anymore एरपोर्ट से टेक्Si और बस से आसानी से उपलब दे कोयमबटूर से ऊटी टेक्सी द्वारा पहुंचने में केवल तीन घंटे लगते हैं तथा कोयमबटूर से ऊटी तक का टेक्सी का किराया पंदरा सो रुपे के लगबख होता है नीलगिरी माउंटेन रेलवे अर्थात ऊटी टॉय ट्रेन में कम से कम एक बार यात्रा करना हर भारती का सपना होता है यह टॉय ट्रेन मेट्टू पालियम नामक स्टेशन से ऊटी तक चलती है यह ट्रेन नीलगिरी पहाडों, खुबसुरा जंगलों तता भहुत सारी सुरंगा से गुजरती है उटी टॉय ट्रेन 46 किलोमेटर के खुबसुरा ट्रेक पर चलती है इसमें कोई दोमत नहीं है कि इस टॉय ट्रेन की सवारी आपके परिवार तथा आपके बच्चों को जीवन भर याद रहेगी हमारी भी आपको यही सलाह है कि आप टॉय ट्रेन से ही उटी जाईएगा यहाँ टॉय ट्रेन मेट्टू पालियम नामक स्टेशन से सुबह 7 बच कर 10 मिनट पर चलती है तथा 12 बजे उटी पहुँचती है यहाँ टॉय ट्रेन केवल 46 किलोमेटर की दूरी लगबग 5 घंटे में तय करती है यह भी याद रखेंगी इस ट्रेन का टिकेट आपको अपनी यात्रा के एक मेहने पहले ही आनलाइन बुक कराना होगा क्योंकि हर कोई इस ट्रेन में बेटना चाहता है तता इस ट्रेन के टिकेट की बहुत मारा मारी होती है यदि आप यह सोच रहे हैं कि मेट टू पालियम नामा के स्टेशन पर पहुँचने के बाद टिकेट काउंटर से टिकेट ले लेंगे तो आप बहुत बड़ी मुश्किल में पढ़ सकते हैं क्योंकि यदि टिकेट नहीं मिला तो पूरी यात्रा का प्लान अस्त वेस्त हो जाएगा इसलिए हमारी सला है कि यदि आप इस ट्रेन से उटी जाना चाहते हैं तो पहले से ही आनलाइन टिकेट बुक करा लीजिएगा अब हम बात करते हैं कि मेट्टू पालियम नामाक रेलवे स्टेशन पर केसे पहुचा जाए मेट्टू पालियम नामाक स्टेशन पर पहुचने के लिए आप बेंगलोर, चेन्ने याथ मेसुरादी रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ सकते हैं जैसे यदि आप बेंगलोगूर से मेट्टू पालियम नामक स्टेशन तक जाने के लिए ट्रेन में बेटना चाहते हैं, तो बेंगलोगूर से मेट्टू पालियम तक के लिए चार से पांच ट्रेने रात में नो बजे से साड़े दस बजे के बीच चलती हैं, जो आपको सवारी इनी ट्रेनों से आती है तो जब तक यह ट्रेने मेट टू पालियम रेलवे स्टेशन पर नहीं पहुंच जाती है तब तक ट्रेन मेट टू पालियम रेलवे स्टेशन नहीं छोड़ती है यहाँ ट्रेन बहुत धीमी गती से चलती है तता कई जगे रुकती रुकती जाती है तो आप ट्रेन से उतर कर सेल्फी तता मनमहोग प्रकरती का आनन भी ले सकते हैं चुकि इस ट्रेन की खिड़ियां बहुत बड़ी-बड़ी होती है तो आपको ट्रेन के भीतर से ही आसपास की सुन्दर्ता मंत्र मुग्द कर देगी लगभग बारा बजे ट्रेन से उतरी रेलवे स्टेशन पर उतरने के बाद आप टेक्सी रिक्षा अत्वा केप से अपने होटल के रिए प्रस्थान करें आप होटल आनलाइन ही बुक करें क्योंकि उतरी पहुंचने के बाद आप नहां कर तता होटल के ही रेस्टोरेंट में लुंच कर ले। लंच करने के बाद आप हाफड देक्सी बुक कर ले। जिससे आप ईूटी में इसकी लोकल अट्रेक्शन्स को पांच अलग अलग वर्गों जिसे की फरन हाउस, लोर गार्डन, इटालियन गार्डन, कंजर्वेटरी और नर्सरी में बाटा गया है। इस गार्डन में एक अन्य लोग प्री आकर्शन, फॉसिल ट्री ट्रंक है, जो लगबग 20 मिलियन वर्ष पुराना बताया जाता है। इस गार्डन को अच्छे से एक्स्प्लोर करने में आपको कम से कम 2 गंटे का समय लगेगा। अगर आप उटी घुमने गए हैं और आपने यह गार्डन नहीं देखा, तो आपकी उटी ट्रिप अधूरी ही कही जाएगी। बोटेनिकल गार्डन देखने के बाद आप रोज गार्डन देखने जाएं। रोज गार्डन उटी बस इसन्ट से केवल 2 किलोमेटर दूर है। रोज गार्डन तता बोटेनिकल गार्डन के बीच की दूरी भी लगबग 2 किलोमेटर ही है। उटी का रोज गार्डन फोटो करने में आपको लगबग एक घंटे का समय लगेगा इसके बाद आप उटी लेक देखने जाएं वर्ष अठासो पचीस में नेर्मित यह जील धाई किलोमेटर लंबी है और नीलगीरी पहाड़ियों के बीच में इस्तित है यह जील उटी बस से केवल डेल किलोमेटर दूर है उटी जील में आप पेडल बोटिंग कर सकते हैं अपनी पूरी शाम आप इस जील के किनारे बिताएं इसमें कोई दोमत नहीं है कि इस जील के किनारे बिताई गई यह शाम आपको हमेशा याद रहेगी आपको जानकर खुशी होगी कि सलमान खान तथा भागिश्री की फिल्म मैंने प्यार किया के फेमस सौंग दिल दीवाना बिन सजना के माने ना की पूरी शूटिंग इसी जिल के आसपास हुई थी इस जिल के चारो और दुकाने भी हैं जहां से आप हेंडिक्राफ्ट आइटम भी खरीच सकते हैं आप उटी जिल के पास ही स्थित किसी रेस्टोरनेंड में डिनर कर लें तदा वापस अपनी होटल में जाकर रेस्ट कर लें इस प्रकार खूपसुरत उटी में आपका पहला दिन समापत होता है अगले दिन अर्था दूसरे दिन सुभ़ आप ब्रेक्फास्ट करके अपनी होटल से लोकल साइट सिंग के लिए पूरे दिन के लिए टेक्सी या रिक्षा करके सबसे पहले मुरुगन मंदिर देखने जाएं भगवान मुरुगन को समर्पित मुरुगन मंदिर उटी की ल का पहाड़ी परिस्तित है यह मंदिर उटी के बस स्टेंड से केवल तीन किलोमेटर दूर है तता यहां तक पहुँचने में आपको केवल दस मिनट लगेंगे इस मंदिर में भगवान गणियश, भगवान शि सुन्दर्ता आपका मन मोलेगी, यदि आप उटी घूमने आए हैं तो इस मंदिर को देखने जरू जाएं, अदभूत प्राकरतिक सुन्दर्ता से घिरा ऐसा भगवान मुरुगन का मंदिर देश में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा, इस मंदिर में दर्शन करने तता आसपास घूमने में आपको एक घंटे का समय लगेगा, यह मंदिर सुबह 6 बजे से रात को 8 बजे तक खुला रहता है, उटी में इसके बाद आप सेंट स्टिफन चर्च देखने जाएं, यह चर्च उटी बस से केवल 2 किलमेटर दूर है, यह चर्च आज भी विक्ट बजे तक खुला रहता है, इसके बाद आप उटी का स्टोन हाउस देखने जाएं, वर्ष 1822 में जान सुलीवन द्वारा बनवाया गया यह हाउस उटी का पहला बंगला था, अब यह उटी का सरकारी संग्रहाला है, यह स्टोन हाउस उटी बस से केवल 3 किलमेटर दूर है, इस स्टोन हाउस को देखने के लिए परिटों के की भीड लगी रहती है, इसके बाद आप उटी का फेमस फ़र्न हील महल जिसे फ़र्न हील रायल पेलेस भी कहते हैं, देखने जाएगा, यह उटी के बस से केवल 4 किलमेटर दूर है, वर्ष 1844 में बना फ़र्न हील पेलेस म नेसूर के महराजा का गरिश मकालीन बंगला था, इस महल की भवविता आपको मंत्र मुख्द कर देगी, इसके बाद आप पास ही में किसी रेस्टोन में लंच कर लीजेगा, इसके बाद आप डोडा बेटा पीक देखने जाए, 8606 फीट की उँचाई पर इस थी डोडा ब चोटी का शिर्ष आपको मंत्र मुख्द कर देगा, डोडा बेटा पीक पर एक दूरबीन घर, अर्था टेलिस्कोप हाउस है, जिसमें दो दूरबीन लगी है, जो इस पीक के आसपास का मनोरम द्रश आपको दिखाएंगी, इसके बाद आप उटी टी एस्टेट देखने जाएं, इसे उटी टी टी फेक्टरी तता उटी टी म्यूजियम के नाम से भी जाना जाता है, यह उटी बस टेंड से केबल पांच किलोमेटर दूर है, यहाँ पर आप चाई की पत्तियों से चाई बनानी की प्रक्रिया देख सकते हैं, सेकड़ों तरह की चाई टेस्ट कर स होता है, अगले दिन अर्था तीसरे दिन आप सुबह जल्दी उटकर तयार हो जाएं, होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टेक्सी कर लें, जो लगबग 2,000 रुपे में बुख हो जाईगी, अब आप इस टेक्सी से उ इस जरने तक पहुचने के लिए उटी के कलटी गाउं में आपको अपने टेक्सी पार्क करके, वहां से तकरीबन 2 किलोमेटर पेदल चरकर जाना होगा, इस जरने को देखने प्रती दिन हजारों टूरिस्ट आते हैं, यहां माना जाता है कि हिंदू संत अगस्त कभी यहां करेगा, आप इस जरने के बहते हुए पानी से बाहर ही नहीं निकलना चाहेंगे, कलटी जरना देखने के बाद आप उटी में सुर रोड पर ही स्थित पैकारा वाटरफाल देखने जा सकते हैं, यह जरना उटी से लगबग 20 किलोमेटर दूर है, यहां जरने के पास ही रेस स्थित हैं, तता इनकी दूरी उटी बस स्थेंट से 18 से 21 किलोमेटर के बीच है, तता यहां तक पहुँचने में 40 से 45 मिनट का समय लगता है, लेक से वापस लोडते समय आप वेक्स म्यूजियम देखने जाएं, यहां वेक्स म्यूजियम उटी के बस स्थेंट से केवल 3 किल यहां पर मोम से बनी प्रतिस्थित हस्तियों की मूर्थियां देखने को मिलेंगी, यह वेक्स म्यूजियम मेडम तुसाथ के वेक्स म्यूजियम की तरज पर बनाया गया है, यहां पर एंटरी फीस लगेगी, तता इसे गूमने में 1 घंटे का समय लगेगा, इसके बाद उटी में आपका तीसरा दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्था चोथे दिन आप सुबह उठकर तयार हो जाएं। होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टेक्सी कर लें। जो लगबग 2,000 रुपे में बुख हो जाएगी। अब आप उटी से 42 किलोमेटर दूर इस्तित निडल रॉक व्यू पाइंट देखने जाएगा। यहाँ पर आपको लगबग 1 किलोमेटर ट्रेकिंग करते हुए जाना होगा। क्योंकि यहां तक वहां नहीं पहुंच सकते हैं। जिस जगह आप अपनी गाड़ी पार्क करेंगे। वहां से आपको पेदल पेदल निडल रॉक व्यू पाइंट तक पहुंचने में लगबग आदा घंटा लगएगा। निडल रॉक व्यू पाइंट प्रती दिन सुबस साथ बज़े से शाम को पांच बेज तक खुला रहता है। इस इस्थान पर पहुंचकर आपको ऐसे लगएगा कि आप एवरेस्ट शिखर पर पहुंच गये। इस जगह पर आप बादलोग को अपने हातों से सपर्ष कर सकते हैं। यदि आपके साथ 5 साल से कम उमर के छोटे बच्चे तथा बुजुर्ग लोग हैं तो आप इस पाइंट को देखना अवाइड भी कर सकते हैं। क्योंकि इस स्थान पर पहुंचने में आपको खड़ी चड़ाई चड़नी होगी। निडल रॉक व्यू पाइंट देखने के बाद आप मुदू मलाई टाइगर रिजर्व देखने चाहें। यह टाइगर रिजर्व उटी से 55 किलोमेटर दूर है तता यहां तक पहुंचने में आपको डेल घंटे का समय लगेगा। यहां पर आप जीप या बस में बेटकर टाइगर देख सकते हैं। तता जंगल में हादी की सवारी का आनंद ले सकते हैं। इसके बाद आप मुदू मलाई टाइगर रिजर्व में जो रिजॉर्ट्स हैं वहां के रेस्टोरेंट में लंच कर लें। यहां पर घूमने में आपको 3-4 घंटे का समय लगेगा। यहां घूमने में आपको हर एक्टिविटी का टिकेट लेना होगा तता एलिफेंट सफारी तता जीप सफारी का टाइम भी आपको मेनेज करना होगा। जीप सफारी बहुत महंगी है जो लगबग 3,000 रुपे जो 1,500 रुपे में हो जाएगी। आप मुदू मलाई टाइगर रिजरु देखने के बाद वापस उटी के लिए निकल जाएं। वापस लोडते समय रास्ते में चॉकलेट म्यूजियम जरूर देखिएगा। चॉकलेट म्यूजियम सुबह 9 बज़े से शाम को 7 बज़ तक ला रहता है। यदि आप उटी घुमने आये हैं और आपके सांथ बच्चे हैं तो आपको चॉकलेट म्यूजियम देखने जरूर जाना चाहिए। चॉकलेट म्यूजियम उटी बस छंट से केवल 5 किलमेटर दूर है। यहां आपको तदा आपके बच्चे को अलग अलग त म्यूजियम से आपको अपने बच्चों को बाहर निकालने में पसीना आ जाएगा। इसके बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तथा रेस्ट करें। पांचवे दिन आप सुबब ब्रेकफास्ट करें तथा कुनूर जाने के लिए अपनी होटल से चेक आउट करें। उटी से कुनूर की दूरी केवल 20 किलमेटर है तथा बस अथवा टेक्सी से यहां पहुशने में आदा घंटा लगेगा। यदि आप टेक्सी से यहां आए तथा चोती शाम को 6 बजे चलती है। उटी से कुनूर हेरिटेज ट्रेन का टिकिट आराम से ततकाल मिल जाता है। उटी से कुनूर तक हेरिटेज ट्रेन लगबग 1 से सवा घंटे में पहुच जाती है। आप पहली ट्रेन जो सुबस सवा 9 बजे उटी से कुनूर के लिए निकलती है उसमें बेठिएगा यहां आपको साड़े-दस बजे कुन्नूर ड्राप कर देगी तता इस तरह आपको कुन्नूर घुमने के लिए काफी समय मिलेगा कुन्नूर रेलवे स्टेशन या बस इस्टेंट से आप टेक्सी या रिक्षा द्वार अपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेक इन करें तता होटल में लंज कर लें लंच करने के बाद आप कुनूर के local attractions देखने टेक्सी या रिक्षा से निकल जाएं आपको आपकी hotel के reception से या hotel के बहार से आराम से टेक्सी या रिक्षा मिल जाएगा आप कुनूर में सबसे पहले Sims पार्क देखने जाएगा इसके बाद आप कुनूर में George Church तता Saints Church देखने जाएगा इसके बाद आप कुनूर में Wellington Golf Course देखने जाएगा इसके बाद आप अपनी hotel में आकर डिनर करें तता रेस्ट करें इस प्रकार आपकी इस trip का पांचवा दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्था छटे दिन आप सुबह जल्दी उठकर तयार हो जाए होटल में breakfast करने के बाद आप होटल के reception से आधे दिन के लिए टेक्सी कर लें जो लगबग 1000 रुपे में बुक हो जाएगी आप चाहें तो अपनी होटल से पेदल ही कुनूर बस इस्टेंड आ जाएं तथा आप महां से टेक्सी बुक कर लें टेक्सी बुक करने के बाद आप सबसे पहले डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट देखने जाएं डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट एक चोटी है जो डॉल्फीन की नाक क्या कार की है डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट कुनूर से लगबग 10 किलमेटर दूर है सारे टूरिस्ट सुबह के समय ही डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट देखने जाते हैं क्योंकि आपकी टेक्सी की पार्किंग डॉल्फिन नोज व्यू पाइंट से कुछ दूर होती है। लेम्ज रॉक कुणनूर का एक और परसित परेटक आकरशन ये लेम्ज रॉक परेटक स्थान डॉल्फिन नोज व्यू पाइंट के रास्ते में ही पढ़ता है। इसलिए आप इस tourist spot को भी देखनी जाएगा, कुन्नूर से 8 km की दूरी पर इस्थित लेम्स रॉक से परेटको को कोईंबटूर के मेदानी भागों का शांदार नजारा दिखता है, इस स्थान का नाम केप्टन लेम्स के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने इस स्थान तक आपस कुन्नूर आजाएं तता किसी restaurant में lunch कर लें, इसके बाद आप taxi वाले को कह दें कि वह आपको कत्तेरी पार्क छोड़ दें, इसके बाद आप वहां पहुंचकर taxi छोड़ दें तता कत्तेरी पार्क explore करें, इसके बाद आप चाहें तो कुन्नूर में shopping भी कर सकते हैं, shopping center जाने के लिए रिक्षा कर लें, इसके बाद आप अपनी hotel आकर dinner करें, तता hotel से check out करें, तता शाम की या रात की बस से अपने गरह नगर के लिए निकल जाएं, कुन्नूर से overnight कई बसें बेंगलोर, चन्ने, अत्वा मेसूर के लिए चलती हैं, इस प्रकार आपकी यह trip सुख टेक्सी करके कुन्नूर घुमने आ सकते हैं, परन्तु उसमें समस्य यह है कि आप कुन्नूर को अच्छे से explore नहीं कर पाएंगे, तता बहुत भाग दोड़ हो जाएगी, एवन टेक्सी का खर्चा भी बढ़ जाएगा, उटी की तुलना में कुन्नूर के hotel बहुत सस्ते हैं तो दो दिन उटी की जगह कुन्नूर में रुकने से hotel के किराए में भी आपकी काफी बचत हो जाएगी, यदि आपके साथ बच्चे तता बुजुर्ग लोग हैं, तो इस यात्रा में गर्म कपड़े हमेशा अपने साथ रखेगा, क्योंकि यहां का मोसम काफी ठंडा होता ह तथा जरासी लापरवाई से सर्दी तथा जुकाम हो सकता है, इस यात्रा में चपल की जगह अच्छी क्वालिटी की जूते ही पहनिएगा, क्योंकि कई जगह फिसलन भरी होती हैं, तो जूते ज्यादा अच्छी ग्रिप प्रदान करते हैं, भोजन में भी South Indian touch ही मिलेगा, अर्थात North Indian खाने जिसा स्वाद आपको यहां नहीं मिलेगा, यदि आपके ग्रुप में से किसी को घुटने में दर्द की शिकायत है, तो उसे इस ट्रिप में थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि इस यात्रा में काफी पेदल चलना पड़ता है, अब हम इस 6 दिन की उटी ट्रिप के अधिक्तम कुल खर्च की बात करते हैं, चार लोगों का आने जाने का ट्रेन तता बस का कुल किराया 7,000 रुपे, चार लोगों का 6 दिन का टेक्सी का कुल किराया लगबग 6,000 रुपे, चार लोगों का 6 दिन का भोजन का खर्च 8,000 रुपे, चार लोगों का 6 द चार से डिवाइड करते हैं तो प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 7500 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 7500 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए उटी कुन्नूर घुम सकते हैं यदि आप टेक्सी की जगए और्डो रिक्षा या शेर टेक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो यात्रा खर्च और कम हो जाएगा तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही उटी तथा कुन्नूर घुमने का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकर सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारी चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक्यू